NIMCET की तैयारी करने वाले छात्रों का इस वीडियो में स्वागत है। और आज हम बात करेंगे set theory पे। तो इस वीडियो में लेकर आए हैं हम Most Important Concepts, यानी set theory में किस तरह का Concept का यूज होता है और जिस पे आपका NIMCET में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि NIMCET में का कुछ क्वेश्चन जो ऑलरेडी आया हुआ है। तो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर हम देख रहे हैं, यह क्वेश्चन आप लोग का 2004, यह क्वेश्चन, अ, 2020 में पूछा गया है, सॉरी 2020 में पूछा गया है। और यह चौथा नंबर क्वेश्चन जो है मैथमेटिक्स का है, चौथा नंबर क्वेश्चन। यानी इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि एक set दिया हुआ है जिसका एलिमेंट है X Y Z, then the number of subset in power set, in power set of A, यानी इसके, अ, power set में, अ, में कितना नंबर होगा। तो यानी जो Concept हमारा क्या है यहाँ पर, power set, यानी power set से हमारा क्वेश्चन पूछा जाता है। अब एक क्वेश्चन और हम देख लेते हैं कि इस पे दूसरा किस तरह से क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये क्वेश्चन भी आप लोग का NIMCET में ही पूछा गया है 2017 में, 2017, और वो था आपका 2020 का, यानी इधर पिछले साल। और ये क्वेश्चन नंबर जो आप लोग का है, अ, 104 नंबर में पूछा गया था, जो सीरियल नंबर था। तो ये दोनों क्वेश्चन, इसमें भी क्या आपसे पूछ रहा है, the number of elements, the number of elements in power set of set A, यानी set दिया हुआ है और उसका power set पूछा जा रहा है। तो इसके पिछले क्वेश्चन में हम चलते हैं और देखिए, कोई भी Concept को अगर आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर से क्वेश्चन पूछा जाता है, अगर ये सब समझ में आ जाता है और ये सब पॉइंट को याद रखते हैं तो आने वाले एग्जामिनेशन में आपको बेनिफिट होगा। तो ध्यान रखिएगा कि power set is the important point in the set theory. आपको power set का Concept याद रखना है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि power set हम लोग फाइंड आउट कैसे करते हैं। यानी अगर कोई भी set A दिया हुआ है, टू फोर सिक्स मान लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले फाइंड आउट करना रहता है नंबर ऑफ एलिमेंट, यानी set को देखकर हमको फाइंड आउट करना है कि इसमें कितना नंबर ऑफ एलिमेंट है। तो अगर आप यहाँ पर ध्यान देंगे तो इसमें टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट है वन टू एंड थ्री, यानी एन ए इक्वल टू यहाँ पे क्या हो गया थ्री। और power set का जो फॉर्मूला होता है यानी P ए इक्वल टू होता है two to the power N, और जहाँ एन क्या होता है number of elements in that set. अगर ये फार्मूला आपको पता है तो आप इस क्वेश्चन का जवाब दे सकते हैं। तो जो यहाँ पर हम रेड कलर में लिखे हैं उस क्वेश्चन का अगर जवाब पूछा जाए two to the power N, तो इसका क्या हो जाएगा, आपका हो जाएगा टू का पावर थ्री यानी एट। अब इस क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं जो आपका दो हज़ार बीस में पूछा गया है। यहाँ पर एक set है, एक set में टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट दिया हुआ है। यहाँ पर कितना एलिमेंट दिया हुआ है, वन टू और थ्री। एलिमेंट क्या दिया हुआ है that is the not matter. आपको सिर्फ काउंट करना है कि उस set में टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट कितना है। यानी यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं ए एक set है जिसमें टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट क्या है, एक्स वाई और जेड। तो यहाँ पर से अगर इसको फाइंड आउट कर लेते हैं number of A equal to, तो कितना हो जाएगा थ्री। और इस फार्मूला का आप यूज करके टू टू दी पावर यानी P ए इक्वल टू हमारा क्या हो जाएगा two to the power N, यानी टू का power three equal to eight. तो इस तरह से इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, बी होगा, टू यानी एट, यानी number of subsets in power set equal to eight. तो ध्यान रखना है कि power set का फार्मूला, ये फार्मूला हमको याद रहना चाहिए। अगर ये फार्मूला भूल जाइएगा तो आपसे ये क्वेश्चन बनने वाला नहीं है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। यह दो हज़ार सत्रह में पूछा गया था, लेकिन उस क्वेश्चन और इस क्वेश्चन में डिफरेंस क्या है कि अगर आपको नंबर ऑफ एलिमेंट काउंट करने नहीं आ रहा है तब आपका आंसर रॉन्ग हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर एस जो आप लोग का set दिया हुआ है वो इस तरह से दिया हुआ है टू और वन कॉमा फोर। जिन्हें Concept ब्रैकेट का नहीं पता है, नंबर ऑफ एलिमेंट इसमें वो काउंट नहीं कर सकते हैं। अगर जनरल आदमी से पूछा जाएगा कि पीछे का Concept देखकर और इसमें क्या होगा, तो वो इसमें एन एस बता देंगे आप लोग का कितना, वन टू और थ्री, यानी थ्री एलिमेंट। अगर जैसे ही थ्री एलिमेंट बता दिए तो ये आपका क्या हो गया, गलत हो गया। इसके अनुसार आपका पी एस क्या हो जाएगा, two to the power three equal to eight. और यह ध्यान देना है कि यहाँ पर एट भी आंसर दिया हुआ है, लेकिन ये आंसर हमारा क्या है, रॉन्ग है, ये नहीं होगा। तो यहाँ पर से एस कैसे काउंट करेंगे, ध्यान रखना है। चलिए हम कलर चेंज कर देते हैं। एस इक्वल टू ये टू, और यहाँ पर जो आप लोग का लिखा हुआ है वन कॉमा फोर, ये ब्रैकेट में है, इसलिए यहाँ पर एक एलिमेंट ये हो गया और एक एलिमेंट पूरा ये हो गया। और यहाँ पर से अगर करेक्ट एन एस आपको फाइंड आउट करना है तो ये दो ही होगा। और उसके अनुसार अगर आप P A फाइंड आउट करते हैं तो पी इक्वल टू क्या हो जाएगा, two to the power n equal to two to the power two equal to four, यानी इसका करेक्ट आंसर आपका क्या होगा, बी होगा। तो देखिए यहाँ पर अगर काउंट करने नहीं आता तो उसका भी आंसर दिया हुआ है और उसके अनुसार भी हमारा आंसर का ऑप्शन में है, लेकिन करेक्ट आंसर क्या है, फोर। इसलिए number of element power set जब भी निकालने के लिए आए तो उस set में नंबर ऑफ एलिमेंट कितना है इस पर फोकस करना है। अगर आपका ये Concept क्लियर नहीं है तो आप इस तरह का क्वेश्चन पे प्रैक्टिस कर सकते हैं, क्योंकि ये दोनों क्वेश्चन ऑलरेडी NIMCET के एग्जामिनेशन में आ चुका है। अब यहाँ पर एक पॉइंट और है जिस पर हम बात करेंगे, जिस पे अभी तक क्वेश्चन नहीं आया है, वो है आप लोग का प्रॉपर सबसेट। ये दो देखिए वर्ड, power set का फॉर्मूला क्या होता है, two to the power n, और जहां एन क्या है, number of elements in the set, n क्या है, n equal to number of element in set. और प्रॉपर सबसेट, देखिए वर्ड बहुत ही मिलता जुलता है, प्रॉपर सबसेट। देखिए यहाँ पर पावर है, यहाँ पे क्या है, प्रॉपर है, यहाँ पर set क्या है, यहाँ पर क्या है, सबसेट है। तो इसका भी फार्मूला होता है, इसका भी फार्मूला होता है। आप power set का फार्मूला नहीं लगा सकते, इसका फार्मूला होता है two to the power n minus one, हाँ two to the power n minus one. जैसे एक एग्जाम्पल्स में हम लेकर चल सकते हैं कि अगर ए एक set है और इसका पूछा दो और चार एलिमेंट है, अगर इसका पूछा जाए प्रॉपर सबसेट, क्या प्रॉपर सबसेट, तो इसका जो आप लोग का करेक्ट आंसर होगा two to the power n minus one, यानी टू का पावर टू और माइनस वन, तो इसका टोटल कितना हो जाएगा, थ्री एलिमेंट हो जाएगा। ये फार्मूला नहीं लगेगा यहाँ पे, two to the power n का फार्मूला नहीं लगेगा, ध्यान रखिएगा। यहाँ पर जब भी प्रॉपर सबसेट का फार्मूला क्या होगा आपका, यानी प्रॉपर सबसेट का फार्मूला अलग होता है। कहीं अगला बार क्वेश्चन में प्रॉपर सबसेट दे दे और कहीं आप, आप प्रॉपर सबसेट का फार्मूला लगाकर ना चलाएं, तो ध्यान रखिएगा power set और प्रॉपर सबसेट दोनों का टर्म मिलता जुलता है, बस डिफरेंस क्या है कि यहाँ पर उसमें एक माइनस वन एक्स्ट्रा होता है।
तो आज आप देखें कि power set से ऑलरेडी क्वेश्चन आ चुका है और प्रॉपर सबसेट एक Important पॉइंट है जहां पर आपको फोकस करना है। ये जनरल बुक में भी नहीं मिला है, आईएससी में अगर आप पढ़े होंगे तो इस तरह का आप फार्मूला देखे भी होंगे और नहीं भी देख सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो में यहीं तक। अब अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और NIMCET की तैयारी कर रहे हैं या करने वाले हैं तो यह चैनल आपके लिए Important है। अगर आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे बटन पे प्रेस कर दें। इससे आपको बेनिफिट क्या होगा कि जब भी हम कोई भी वीडियो अपलोड करेंगे तो इसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो चलते हैं नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टर्म यानी एक ऐसे टर्म लेकर आएंगे जो आपके NIMCET एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.